सीधी मुक्य चकित्सा और स्वास्त अदिकारी डॉक्टर बी एल मिश्रा ने बताया कि सोमवार को 32 लोगों की रिपोर्ट प्राप्त होई है रिपोर्ट में एक मरीज पॉजिटिव पाया गया उसे तत्काल आइसोलेशन सेंटर सीधी में भरती किया गया इसके साथ ही राहत भरी खबर ये है कि COVID-19 सेंटर सीधी में भरती 4 कुरोना पॉजिटिव मरीज पूरी तरह से स्वास्त होकर हसी खुशी अपने घरों को जा चुके हैं शेश तीन मरीजों का COVID-19 सेंटर सीधी में उपचार किया जा रहा है उन्होंने ये भी बताया कि सीधी के 4 कुरोना संक्रिमितों ने कुरोना की जग जीत ली है स्वास्त विभाग और प्रसाशन के सतत प्रयासों और कुरोना संक्रिमितों के आत्म सयम, धैर और मजबूत इरादों ने कुरोना को परास्त कर दिया है मोकी चुकित्सा और स्वास्त अधिकारी रॉक्टर मिश्रा द्वारा मरीजुकून के सकरात्मक इच्छा श्रक्ती के लिए बधाई देकर पुश्प भेट करते हुए उन्हें समझाईश देते हुए उन्हें घर के लिए विदा किया गया मित्रों जैसा कि आप सब देख रहे हैं हम इस वक्त खड़े हैं कोबीड उनेश के ट्रीटमेंट हॉस्पिटल पर कॉरेंटाइन सेंटर है यहां पर आइसलोशन वाल्ड बना हुआ है यहां पर सभी मरीजों का उप्शार होता है कोरोना वाइरस से संक्रवित ब्यक्तियों का यह सीधी जिले के लिए बड़ी उपलब्धी है कि पहला जथा चार लोगों का जो करोना वाइरस से संक्रवित है स्वस्थ होके अपने घर की और रवाना हो रहे हैं जैसा कि आप देख रहे हैं कि एम्बूलेंस त्यार है यह सभी यहां से डिश्यार्ज हो चुके हैं पू राया जाता था कि लोग्स वास्ति होते हैं और सीधे और लोगश्थ सिधार किन्तुव हमारे सीधी इले की बाड़े अक्ष्य काम करते हुए यह की तो100 नंशिए यहां पर क्या और इसके बारें बताएंगे थोड़ा सा ये चार मरीद जो कोविट पॉस्टिव थे अभी स्वास्थ हो गया है पूरी तरह से और इनकी रिप्लोट भी निगेटिव आई है तो इनको रिसाज किया जा रहा है तो ऐसा माना जाए कि सीधी जिले के लिए पहली बहुत सेंप्लिंग कराएंगे और जिला टीक का करण अधिकारी डांक्टर नागें जी का कहना है कि सीधी जिले स्वस्त